क्या किशनगंज के नौजवान ज़्यादा विद्वान हो चुके हैं? क्या किशनगंज के नौजवान ज़्यादा ओवर काबिल हो चुके हैं? जो लोग प्रवासी मजदूर के खिलाफ बोल रहे हैं। राहुल जेकर, हाँ समधी प्रणाम मालिक, एकदम आपको भी प्रणाम, खुश रहो, पता नहीं क्या क्या रहो, हालांकि खुश रहो। वालेकुम सलाम, आपको मेरा अस्सलाम वालेकुम। तो मेरा जो मुद्दा था ये प्रवासी मजदूर के लिए था। क्या मजदूर का एक दर्द होता है, लोग दर्द को क्यों नहीं समझना चाहते हैं? बेटा है परदे, बाप है परदेश में, बेटा सोशल मीडिया में लिखते हैं आना नहीं होगा प्रवासी मजदूर को। अरे अपने बाप को प्रवासी मजदूर बनाते शर्म नहीं आ रही इन लौंडे को? मुझे समझ नहीं आ रहा है कि प्रवासी मजदूरों का विरोध आखिरकार ये लोग क्यों कर रहे हैं। अगर पड़ोसी के बाप आ रहा तो वो भी आपका दायित्व है कि उसका देखरेख कीजिए, उसको क्वारंटाइन कीजिए। देखिए हसन जावेद भाई कहा आप खुद पोस्ट देख, देख सकते हैं, ये प्रोपेगेंडा नहीं, जो सच है उसकी आवाज उठानी चाहिए। जो सच है एकदम हंड्रेड परसेंट। मैं आपको स्क्रीनशॉट अगर आप मांग रहे हैं तो मैं दे रहा हूं स्क्रीनशॉट। क्या क्या कोई कह रहा है अच्छा अब देखिए क्या क्या होने वाला, आगे आगे देखिए, इसका मतलब क्या है? आ, इसका मतलब क्या है कि आगे आगे अब तो पार्टी शुरू हुई, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब प्रवासी मजदूर ही कोरोना वायरस को लेके आया है। तो प्रवासी मजदूरों का शौक था बाहर रहना। बड़े भाई मुझे बता दीजिए, क्या प्रवासी मजदूरों का शौक था बाहर रहना? अगर बाहर रहना शौक था तो बताइए कि बाहर रहना उन लोगों का शौक है। उन लोग काम के सिलसिले में ना गए थे। जब लॉकडाउन हुई बहुत सारे बेचारे भूखे मर रहे हैं, भट्टा में कुछ लोग काम कर रहे हैं, मजदूर रात दिन फोन कर रहे हैं कि भैया बचा लो, मैं भूखे मर रहा हूँ। भट्टा मालिक से कितना जिल्लतों का सामना करना पड़ता है। तो क्या भट्टा जो में एक प्रवासी मजदूर है, जो पथरिया लोग काम करते हैं, उन लोगों का शौक है घर से आना और यहाँ से यहाँ पर धूप में पत्थर ईंटा बनाना, ये शौक नहीं, ये मजबूरी है। मगर मजबूरी में बिरयानी या बजरंग दल ज्वाइन कर लिए। मैं किसी दल का नेता नहीं है, ना किसी दल का मैं भक्त हूँ, ना ही मैं किसी दल का चाह, मैं अपने आप पर जो करता हूँ अपने किसी पार्टी के भरोसे में नहीं चलता हूँ कि किसी पार्टी के प्रोपेगेंडा, मैं किसी पार्टी का नहीं प्रचार करता हूँ ना। हाँ, जो सच है उसे बयां करना हम युवाओं का फर्ज है और हमें जो ओवर काबिल है ये बनना नहीं चाहिए हम युवा को। क्या किशनगंज के नौजवान ज़्यादा ओवर का विद्वान हो चुके हैं? क्या किशनगंज के नौजवान ज़्यादा पढ़े लिखे हो चुके हैं? क्या किशनगंज के नौजवानों के लिए ज़्यादा ये फेसबुक सोशल मीडिया बनाया गया है? सोशल मीडिया के सही उपयोग करने से बहुत कुछ हो सकता है। मैं ये नहीं कि मैं मुझे मेरा कोई नाम करे, ये जरूरी नहीं कि प्रिंस का कोई नाम करे या फिर मजहर आलम का कोई नाम करे, आवेश गनी का नाम करे, स, स, समीम का नाम करे।
लॉकडाउन, देखिए कारोबारी, आप आप ये चीज हमको बताइए कि अब अमीर से गरीबों को जोड़ना क्या ये सही है? बाप बेटा दो अलग अलग चीज होता है, बाप अलग चीज होता है, बेटा अलग चीज होता है। ये ये अगर बाप जितना भी पागल हो, जितना भी बेवकूफ हो, मगर बाप बाप होता है। मगर एक बात है कि नेरेटिव कैसे Kishanganj में विरोध है, आप आप देख सकते हैं कि Kishanganj के कैसे विरोध रहे। आप तो प्रवासी मजदूर पर सब तो ठोक रहे हैं। प्रवासी मजदूर जो है, किसी का बाप बाहर में है, बेटा लिखते हैं फेसबुक में, बाप बाहर में है, बेटा लिखते हैं फेसबुक में कि प्रवासी मजदूर आया तो कोरोना लेके आया। अब तो पार्टी शुरू हुई है। अब देखिए बात वो नहीं है, बात है कि सिस्टम क्या है। अब ये नहीं कहता हूं प्रवासी मजदूरों को लेकर आइए जी वालेकुम सलाम, आपके बात से सहमत हूँ, शुक्रिया। कारोबार और मजदूर में बहुत फर्क है, बिल्कुल कारोबारी मजदूर में ज़्यादा फर्क है। लॉकडाउन में सब परेशान है कुंदन जी, लॉकडाउन में सब परेशान है, हाँ लॉकडाउन में सब परेशान है, मैं भी जानता हूँ, आप भी जानते हैं, पर यह नहीं, कति नहीं कि हम अपना जो मजदूर भाई है इनका विरोध करें। कल अगर यही लौंडे, यही बच्चे प्रवासी मजदूर, यही नौजवान अगर बाहर से आते हैं, हम बोलते चलो यार पार्टी दे दो, तब कहाँ गई शर्म? इन लोगों ने इन लोगों ने शर्म को बेच के खा चुका है। हक बात बोलने में कोई नहीं। अब इस, इसका मतलब ये नहीं कि मैं हक बात बोलूं या फिर मैं समर्थन में नहीं हूं तो इसका मतलब बिरयानी पार्टी, बजरंग दल, ये बजरंग दल बहुत सारे चीज बजरंग दल भी अच्छा कर रहे हैं। ये नहीं कि मैं बजरंग दल का साथ में हूं, मगर अगर जा, जा जो जहां पर अच्छा कर रहे हैं उनका साथ देना हमारा फर्ज है। अगर बजरंग दल कुछ कुछ काम अच्छा कर रहे हैं उसका मैं साथ हूं। तुम भी फंसे हो, हम भी फंसे हैं, सब लॉकडाउन में फंसा है, दर्द किसी का कम नहीं है। देखिए दर्द किसी का कम नहीं है, मोदी जी भी फंसा हुआ है, उनका कौन चीज का दर्द है हमको बता दीजिए। हसन जावेद भाई, प्रवासी मजदूर, गरीब मजदूर, गरीब और अमीर में क्या फर्क है हमको बता दीजिए, हमको बता दीजिए गरीब और अमीर में क्या फर्क फर्क है। मैं चल के देखता हूं, एक घर में खाने को रो, रोटी नहीं है, बात एक ही कह रहा है कि अगर कोई मौत का दवाई हो तो मुझे दे दी जाए ताकि मैं अपने परिवार लेके मर जाऊं। तो आप उनको अगर मोदी जी से कंपेयर कीजिएगा तो कैसे होगा बड़े भाई, हमको बता दीजिए। अब मजदूर और कारोबारी, कारोबारी होता है वो इधर उधर कर करते ही रहता है, मगर ये बात नहीं कि आप प्रवासी मजदूर पर सब ठेका ठोक दे, ये नहीं। मैं कहता हूं आ जाओ प्रवासी मजदूर सब Kishanganj, किसी का बाप का Kishanganj नहीं है जब प्रवासी मजदूरों के लिए रोक के दिखा दे। मगर हाँ, घर आना नहीं है, क्वारंटाइन में रहना है और सही से रहना है।
आप रोक दीजिए परिवार को कि क्वारंटाइन में जाके मिलना नहीं है, मंजूर है, कोई दिक्कत नहीं है। आप रोक दीजिए, कोई परिवार आ नहीं सकता, मंजूर है। मगर आप ये रोकिएगा कि प्रवासी मजदूरों का विरोध कीजिएगा, प्रवासी मजदूर से सब लेके आया कोरोना वायरस, ये गलत है। ये जा, जाहिलियत की पहचान है। पढ़ा लिखा होना ज़रूरी नहीं है कि पढ़ा लिखा होंगे तो समझदार ज़्यादा होंगे। विद्वान और ज्ञान और विद्वान में फ़र्क होता है। ज्ञान एक अलग चीज़ होता है, विद्वान एक अलग चीज़ होता है। किसी के पास पीएचडी की डिग्री होती है और कोई कम पढ़ा लिखा होता है, मगर पीएचडी से ज़्यादा कम पढ़ा लिखा, ज़्यादा समझदार होते हैं। ये ये अकर ठीक नहीं। अस्सलाम वालेकुम। जब रमेश भाई बोल रहे जी वालेकुम सलाम। लगता है आज धो दीजिएगा क्या उनके उन भक्तों को उन लोगों का मानसिक अपाहिज हो चुका है। मैं तो बोल रहा हूँ इन लोग बेवा हो चुके हैं। मैं एक ही बात बोल रहा हूँ, इन लोग बेवा हो चुके हैं। किसी से मेरी दुश्मनी नहीं है, मगर बात रखने का हक सबको है, दायरे के अंदर। आप प्रवासी मजदूरों को सब ठिकरा ठोकिएगा तो ये नहीं। आज इतना लगभग सत्तर हज़ार से ज़्यादा कोरोना वायरस है, ये क्या प्रवासी मजदूरों के लिए वहाँ पर? प्रवासी मजदूर भूखे मर रहा है, वहाँ पर कौन खाना पहुंचाएगा? आप कितना दिन पहुँचा दीजिए प्रवासी मजदूरों को? ना ही मैं कोई, ना ही मैं किसी का वाहवाही लूटने आया हूँ, ना ही मैं अपना नाम कमाने, मगर अपना बात रखने का सबको हक है। आप भी रखिए, विरोध में रखिए, पक्ष विपक्ष दोनों होता है, मगर पक्ष में रख रख रहा हूँ, जिसको दिक्कत है वो जा सकता है, जिसको नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। नाजिज मजर गलत बात करने नहीं देंगे ना, ज़िले का इमेज है, इससे कोई समझौता नहीं। आप भी अंधभक्त देखिए ना मजर भाई आ, आप आप किसी का ऐसी यूँ ही अंधभक्त नहीं बोल सकते हैं। आप अगर हसन जावेद भाई को अंधभक्त बोलते हैं, ये उनका फंडामेंटल राइट है। वो विरोध करे या फिर समर्थन में करे, हो सकता है कि किसी का हक में बोलते हैं, मगर ये बात नहीं कि नौजवान मोबाइल चलाने जान गया तो जो भी पोस्ट आया बस धड़ाधड़ चालू कर दिए, ये नहीं। जी वालेकुम सलाम हकीकुल्ला फैजी जी, तो बात ये नहीं, मगर एक बात है, प्रवासी मजदूरों का विरोध दायरे के अंदर कीजिए, सही है। क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया है, आप क्वारंटाइन में सेंटर में जाके प्रवासी मजदूरों को कहे कि क्वारंटाइन प्रवासी मजदूर कोई विरोध नहीं करता, ये बात सबको दिमाग ना से निकाल लेना चाहिए। समीम भाई, ये ये गलत बात है, कैसे विरोध नहीं? अब अब जिस दिन से आठ कोरोना मरीज मरीज मिले हैं पॉजिटिव, उस दिन से यही बात है कि अब अब तो पार्टी शुरू हुई है, अब तो शुरू हुआ।
हसन जावेद भाई, ये अफवाह नहीं, अगर अफवाह है तो आप मेरे ऊपर एफआईआर करवाइए कि मैं अफवाह फैला रहा हूँ। मैं दे रहा हूँ ना सबूत। रिक्शा चला के आ रहा है, दिल्ली में मैं जाके देखा हूँ रिक्शा चलाते हुए। माथे का पसीना नीचे से चूड़ा और उन्हीं के बेटे कह रहे हैं कि प्रवासी मजदूर लेके आया कोरोना। आएँगे नहीं तो बेबस कहाँ जाएँगे? अपने ना घर ना आ रहे हैं, विरोधी के घर नहीं जा रहे हैं, अपने ही घर आ रहे हैं। मगर हाँ कि बात यह है कि जो भी प्रवासी मजदूर आए वो घर ना आए, अपना क्वारंटाइन सेंटर जहाँ पर बनाया गया है, जाँच पड़ताल करने के बाद 21 दिनों की जो उसका प्रोसेस है आप वो पूरा करके आए, घर भी सुरक्षित रहे, आप भी खुद सुरक्षित। अगर दिक्कत हो तो जाँच टीम स्वस्थ कर्मी है ही है, प्रशासन कौन चीज के लिए है। मगर लगता है कि प्रशासन भी सोशल मीडिया, भक्त भी सोशल मीडिया, विरोधी भी सोशल मीडिया, समर्थन भी सोशल मीडिया, और प्रवासी मजदूर तो जाएगा तो जाए, इन लोग बेचारे तो कमाते फुर्सत नहीं है, अपने परिवार को पालते फुर्सत नहीं है, ये सोशल मीडिया में क्या करेंगे? इनको तो रिक्शा चलाते फुर्सत नहीं है। इन बेचारों का सिर्फ दिल तोड़ना होता है। घटना पे कुछ, गोपालगंज का घटना पे कुछ बोले। गोपालगंज का घटना ये क्या है कुंदन भाई, मैं नहीं जानता हूँ, मुझे इतना इन्फॉर्मेशन अगर है तो आप बताइए। मैं बात Kishanganj नहीं जाए और प्रदेश में भूखे मरे, वह क्या बात है, इस तरह की मानसिक। देखिए Kishanganj तो Kishanganj सब आए, किसी का दादाजी का Kishanganj थोड़ी ना ठोका हुआ है। आप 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 बात कर रहे हैं कि ठाकुरगंज के सबसे ज्यादा कामगार बाहर फंसे, उनमें हजारों लोग खबर सीमांचल रात समय पहुंचा रहा है। इन देखिए हसन जावेद भाई, खबर सीमांचल, खबर सीमांचल, खबर सीमांचल कितना दिन चलाएगा? एक दिन सिर्फ पहुंचा सकता है, बार बार नहीं पहुंचा सकता भाईजान। आज लगभग पचास दिन से ज्यादा हो रहा लॉकडाउन, लॉकडाउन होने की पचास दिन से ज्यादा, आप पचास दिन पचास दिन पहुंचा दिए हैं, ये नहीं भाई। अगर है तो पचास दिन पचास दिन कोई नहीं आएगा मजदूर, कोई किसी का शौक नहीं होता है परिवार को मजदूरी में डालने के लिए आए। आप एक दिन पहुंचाए, आपके जज्बे को सलाम, आपकी टीम को सलाम। मगर ये ये बात नहीं आप उनको राहत पहुंचा के या फिर कोई भी उनका राहत पहुंचा के आप उनका विरोध करना चालू करें। नीतीश जी भी फोन करके बोल रहे हैं कि जो जहां है वहीं पर रहे। एक बहन की कल फोन आई थी जो लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं पंजाब में, रोने लगे कि भैया जान बचाना मुश्किल है, मैं पांचवें मंजिल में हूं और पांचवें मंजिल में अकेली लड़की हूं, बिहार की और दो लड़की है मगर अलग रूम में रह रही है। तो एक अकेली लड़की कितना देर तक रहे, वो घर ना आए तो कहाँ रहे? स्टूडेंट है, पढ़ने गई है, माँ बाप की सपना था।
जो कह रहा है कि विरोध कहाँ हो रहा है उसको कहिए स्क्रीनशॉट। Prince Khan भाई उसका कह दो दलाली बंद करे, आका को खुश करने के लिए सभी को बदनाम करने। देखिए आका उका ये नहीं, देखिए भाईजान अगर कोई करे कि मुझे सबूत चाहिए तो मैं सबूत देने के लिए तैयार हूं। मैं बिना तथ्य के कोई चीज लाइव डिबेट नहीं करता। सोशल मीडिया एक अच्छी प्लेटफॉर्म है, इसका सही उपयोग होनी चाहिए। ये सोशल मीडिया मुझे बहुत कुछ दिया है। गुरु जी को सलाम जी, वालेकुम सलाम, आपको सलाम भाई। लड्डू सरकार बैगना जी बहुत दिन बाद नजर आ, ब्याह शादी कर लीजिए कि भैया मजदूर आ रहा है जा रहा है, विरोध कोई किसी का कहाँ पर हो रहा है, ऐसी खबर कौन उड़ा रहा है? ऐसी खबर सोशल मीडिया उड़ा रहा है। सोशल मीडिया प्रवासी मजदूरों को आप रोक, रोक नहीं सकते हैं, वो आएंगे अपने घर, अपने औलादों से मिलेंगे ही। जो 21 दिन का लॉकडाउन पूरा करने के बाद, 21 दिन क्वारंटाइन होम सेंटर, क्वारंटाइन सेंटर में रहने के बाद। मगर आप कतई इसका मतलब ये नहीं कि जो प्रवासी मजदूर आ रहे हैं वही विरोध, मतलब वही कोरोना पॉजिटिव लेके आए हैं। हो सकता आए आया हो बीमारी, वो भी तो मेरा ही भाई है, वही वो भी तो मेरा ही बाप होगा, मेरा ही चचा होगा, मेरा ही रिश्तेदार होगा, मेरा ही इलाके का लोग होगा, मेरा ही सीमांचल के लोग होगा। वो तो कहीं नेपाल से अदर कंट्री से तो नहीं आ रहा है ना, या फिर नेपाली लोग इंडिया नहीं आ रहे हैं ना, वो अपना घर ही आ रहा है। विरोध करने के बावजूद भी प्रवासी मजदूरों को रोक नहीं सकते हैं। मजदूर के बलबूते हिंदुस्तान की रौनक बढ़ी है, मजदूर के बलबूते हम हिंदुस्तानी सही से खा रहे हैं, मजदूर के बलबूते सरकार ज्यादा चल रही है, मजदूर के बलबूते अनाज ज्यादा उग रही है। अनाज सरकार नहीं उगा रही है, मजदूर ही उगा रहे हैं। मजदूर की ये पसीना की कमाई है जो आज, आज हम चैन की जिंदगी जी रहे हैं, चैन की जिंदगी खा रहे हैं। अब मुद्दा होना चाहिए कि भुट्टा की रेट जो घटी हुई है इन पर चर्चा होनी चाहिए। चर्चा कर रहे हैं मजदूर पर, चर्चा होनी चाहिए कि बिजली जो बिल है अभी इस पे इसको इसके जो यूनिट पावर ये घटाया जाए या फिर इसको दो तीन महीना की माफ किया जाए, चर्चा इस पे होनी चाहिए। चर्चा कर रहे हैं मजदूर पर, चर्चा कर रहे हैं कोरोना वायरस मजदूर ला रहे हैं। हमारे सांसद के लिए दो शब्द, देखिए मरा हुआ के लिए कोई दो शब्द नहीं, जो मुर्दा है उनके लिए शब्द कहना ही बेकार है, मैं खुलेआम कहता हूं। मेरे मेरे ठाकुरगंज में कोई विधायक विधायक नहीं है, अगर रहते तो ऐसी यूं ही कोई भूखे नहीं मरते। हमदर्द बनना सीखिए, हमदर्द।
मगर गलती तो हम आम जनता की है, चुनने के वक्त नहीं थे। कभी गोश्त के नाम पे वोट, तो कभी जाति के नाम पे वोट, कभी धर्म के नाम पे वोट। कामगार उनके बदौलत। बिल्कुल आप जी ये लंबा लंबा बिल्डिंग खड़ा कर रहा है, ये कौन? ये थोड़ी ना सरकार आके बना के देके गया आपको, ये मजदूर का ही हाथ है। सीमेंट बालू से मजदूर के हाथ में जो है ना साढ़े तीन किलोमीटर तक छाले पड़ जाते हैं, तब बनते आपका पक्का चार महला पर पांच महला, उस पर आप आराम की जिंदगी जीते हैं। बाप जाके दिल्ली में रिक्शा चला रहे हैं, आईफोन बेटा को मोबाइल लेके दिए, किसी तरह से अगर मोबाइल लेके दिए, बेटा लिख रहे हैं मजदूर के खिलाफ। वो ये नहीं सोच रहे कि मेरा बाप भी जाके दिल्ली में फंसा हुआ है। बहुत सारे लड़का के बाप दिल्ली में जाकर वो भी लिखे हैं। एसी में बैठ के सिर्फ लिखना ही इंसानियत नहीं है, ज्ञान होना चाहिए। हो सकता है मैं गलत हूं, मगर मुझे बात रखने की पावर है, मैं बात रख सकता हूं। प्रवासी मजदूर या फिर कोई कह रहा है कि मैं बिरयानी, बजरंग दल, आरएसएस, बीजेपी, मैं किसी भी पार्टी का भक्त नहीं हूं, ना ही किसी का पार्टी का भक्ति कर रहा हूं। मैं खुद अपने आप से कमा रहा हूं, मैं अपने आप कमा रहा हूं, मैं अपने आप खा रहा हूं। मामू छिपे हुए हैं, पता नहीं ये लोग सत्ता पर बैठे नेताओं से सवाल करने के बजाय मजदूर से सवाल। बिल्कुल वही सत्ता में अब आप नीतीश जी के ट्वीट करने के बजाय कि जाइए प्रवासी मजदूर को कुछ इंतजाम कीजिए, उसके बगैर मजदूरों के खिलाफ, उसके बगैर सब सारे ये फोड़ रहे हैं मजदूरों पर। आप ये जान लीजिए, ये मजदूर अगर नहीं होती ना तो ये जो एसी में बैठे बैठे लोग जी रहे हैं, ये एसी में ये भी मजदूर होते हैं आज। इसलिए मजदूर का विरोध करना छोड़िए, सही टॉपिक पर बात कीजिए। आपको सांसद के लिए दो शब्द कहना ही होगा, बोलिए। मुर्दा के लिए मेरे पास कोई शब्द ही नहीं है। पप्पू यादव से के लिए अगर आप आप एक सौ शब्द आज से लेकर तीन दिन तक बोलना बोलने बोले तो मैं बोल सकता हूं। पप्पू यादव का मैं भक्त नहीं हूं, फैन हूं। पप्पू यादव जिसमें मुझे इंसानियत दिखता है। अगर फरिश्ता लफ्ज कहना उनके लिए सही होता उस पर तो मैं शायद की कहता फरिश्ता, मगर ये इस्लाम इजाजत नहीं देती कि किसी इंसान को आप फरिश्ता कहें। हाँ, किसी माध्यम से कह सकते हैं। अगर पप्पू यादव जी को आप किसी माध्यम से फरिश्ता कहें तो ये कम नहीं है, मगर लोग उसे समझ नहीं रहे। वोट के वक्त राजनीतिक पार्टी देख के वोट देंगे, मगर प्रवासी मजदूरों के खिलाफ बोलना या मजदूर का हाथ है कालिया, बिल्कुल ये मजदूर का हाथ है।
मजदूर कहाँ जाना चाहे चाहे उनके लिए जो रास्ते खुले हैं इस्तेमाल करें, उसे कोई रोक रहा है क्या? हाँ, कोरोना लेके कोई कहीं ना जाए, इससे खतरे हैं। बात ये है, सरकार ला रहा है। मुर्दा वाला शब्द वापस लीजिए भाई, ये मेरा छोटा सा राय है, शायद इसके लिए सॉरी, मगर बात यह है, अगर मेरा ये कहना गलत है तो ठीक है, इसके लिए सॉरी, मगर बात यह है कि जो निकल के सामने नहीं रहा है उनके लिए क्या शब्द बोला जाए। पप्पू यादव जी बिना पद के हैं, पप्पू यादव जी कोई सांसद नहीं है, खुलेआम मजदूरों के प्रति उनका हमदर्दी जता रहे हैं। ना यहाँ के सांसद जी खुलेआम नजर आ रहे हैं, ना विधायक जी, खुद लॉकडाउन में फंसा हुआ पता नहीं। तो क्या पप्पू यादव जी के लॉकडाउन नहीं है? आप परमिशन लेके लिए किसी का मदद करने के लिए सरकार तो नहीं रोका है, सरकार मोदी जी खुद आके बोल के गए। मुझे भी कोई धमका रहा था। छोड़िए भाभी जी को लाइव में लाइए, थोड़ा दर्शन करा। अब दूसरी को लाना पड़ेगा तब होगा, ये पहली वाली मुश्किल है, क्योंकि ये जो है ये घरेलू कल्चर की है, देहात कल्चर की, अब मॉडल टाइप की लानी होगी, मगर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बात जी शुक्रिया शंकर चौधरी चाचा। बात वही है कि सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल करना होगा। सोशल मीडिया की आवाज़ है जो भट्टा जो मालिकों पर आज सिकंदर कसा। सोशल मीडिया की आवाज़ है जो भट्टा मालिकों के जो कामगार मजदूर है, प्रवासी मजदूर है, जो पथरिया है, उन लोग आज खाने के लिए मिल रहा है। मुझे सुबह कॉल आया था कि भैया मुझे सुबह से कोई कुछ नहीं दिया गया। भट्टा मालिक को फ़ोन किया, आप या तो कीजिए या मैं प्रशासन को फ़ोन करता हूँ। प्रशासन आके उनके अल्टीमेट देके गए कि आप अगर कोई भी त्रुटि मिलती है मजदूर के प्रति तो आपका खैर नहीं, आप पर एफ I R होगा। मैं सैल्यूट करता हूं Kishanganj के प्रशासन को। तो सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल करना होगा। उस दिन मैं रात में जाके देखा, आंखों से आंसू आ रही थी, बह रही थी आंसू, कि आखिरकार अल्लाह ये जिंदगी क्यों दी, गरीब क्यों बनाया। किसी का शौक नहीं है जो पैदल 300-400 किलोमीटर चले जाए। लोग ये सोचते कि चलो घर में जाके कम से कम मरूं, मगर मेरा उन लोगों से भी निवेदन है कि आप घर ना जाए।
आप घर ना जाए, आप क्वारंटाइन सेंटर में रहे। जो लोग प्रवासी मजदूरों का विरोध कर रहे हैं, अगर ऐसे नेता भी आपके वहाँ पर अगर विरोध करने के वक्त ये आप स्क्रीनशॉट लेके लीजिए, अगर ऐसे नेता भी जा रहे हैं ना तो दो चार फटा हुआ जूता जूता सब रख दीजिएगा पहनाने के लिए उन लोगों को। तब प्रिंस को आप फ़ोन कीजिएगा, पहना चुके हैं। मजदूर है, आप वोट के वक्त नाना, दादो, खाला, खालू, फूफा, फूफी, चाचा, चाची कर रहे हैं, आप जब मजदूर मर रहे हैं तो आप उनका विरोध कर रहे हैं। बहुत सारे नेतागण भी मैं विरोध कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ। वोट के वक्त इन्हीं मजदूरों के बल होते हैं। वोट के वक्त सबको दस दस अगर वोट है तो दस दस हज़ार दे के लाते हैं कि आ जाओ यार वोट देना है, मेरा कम से कम एक वोट अगर घट जाए तो मुझे हार की सामना करना नहीं पड़े। आज यही मजदूर अगर वहाँ पर जाकर फंसे हुए, यही मजदूर के प्रति इनका जितना क्रोध बढ़ रहा है, जितना गुस्सा बढ़ रहा है, जितना नफरत कर यही मजदूर के प्रति। सोच बदले, हालात बदलेगी, सीमांचल का तरीकी बदलेगा। हसन जावेद भाई कुछ कह रहे हैं, ये भी मैं पढ़ के सुना ही देता हूँ। बिरयानी में प्रोकंडा पेल रहे हो भाई, जिसका जहाँ घर है वह जाएगा, अब कोई गधा ही उसे रोक सकता है ना। आप आपका मुँह से सुन रहे हैं कि जो मजदूर का विरोध कर रहे हैं वो गधा है। मैं आपको भी सैल्यूट करता हूँ, कम से कम आप इतना तो बोले कि जो प्रवासी मजदूर का विरोध करे वो गधा है। मैं भी कहता हूँ वो गधा से अगर ज्यादा होगा उल्लू का पट्टा है। रमजान का दिन में है, ज्यादा बोलना भी ठीक नहीं है, मगर सोशल मीडिया का सही उपयोग सबको करना होगा। दोस्तों सॉरी, कुछ देर आप दोस्तों से दूर रहा इसलिए कि बच्ची रो रही थी, उनकी माँ के पास पहुँचा के आए हसन जावेद। तो इसका मजेदार मजदूर है। मैं कुत्ता बोल रहा हूँ उनको जो विरोध कर रहा है, अब मुझे भी सैल्यूट करे। हाँ बिल्कुल, कुत्ता, आप अगर जो विरोध बोल रहा है वो कुत्ता ही नहीं। अब बाप का विरोध कोई कर रहा, ये बाप का विरोध खैर कोई करे, मजदूर भी बाप है किसी का, मजदूर ही अनाज उगाता है, उससे क्या तुमको तकलीफ है? तुम अपना काम करो, खिलाफ सपोर्ट क्या होता है। Kishanganj में कोरोना फैला फैल गया तो बोलेगा नहीं लोग। अब Kishanganj में अब पूरे हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान क्या पूरे विश्व में फैला हुआ कोरोना वायरस, तो किस, इसका, इस, इसके पीछे हाथ क्या मजदूर का ही है? आप बताइए भाईजान, हमारे सांसद जी छिपे हुए या फंसे हुए हैं, या तो बताना ही होगा आपको। मैं नहीं बताऊँगा, मैं बता चुका हूँ, आप जानते हैं ये हक है, आप जनता है ये हक है। कमेंट लेते रहे बिल्कुल। आपको दिखता नहीं भैया खबर सीमांचल में जो प्रोपेगेंडा फैल रहा है। अब खबर सीमांचल के बारे में मैं नहीं जानता हूँ खबर सीमांचल में क्या हो रहा नहीं हो भैया। एहसान करके जनता, ये एहसान नहीं है।
मैं कुत्ता बोल रहा हूँ। भाई कोटा से आ गया ना, किस क्वारंटाइन सेंटर में मजदूर से प्यार है तो भाई को भी मजदूर के साथ रखो, घर में काहे रखो। अब देखिए भाई कोटा में है, एक बात बताइए, मजदूर और छात्र में क्या फर्क है? मजदूर और छात्र में क्या फर्क है मुझे बता दीजिए। छात्र जाते थे कॉलेज, सुबह से लेकर शाम तक वो पढ़ाई करते थे। उसके बाद छात्र का ना औलाद है ना ही परिवार यानी बीवी। अब छात्र और मजदूर में कंपेयर देखिए, अत्यधिक प्रवासी मजदूर परिवार से है और औलाद है। घर में अगर होम क्वारंटाइन में रहेंगे, हो सकता है एक दिन रहेंगे, दो दिन रहेंगे, तीन दिन रहेंगे, चौथा दिन अपने औलाद को जो है वो सीने से लगाएँगे। तो इसलिए मेरा भाई होम क्वारंटाइन में अभी भी होम क्वारंटाइन में कोई नहीं जाता, उनके बगल में कोई नहीं बैठता है। जाके देख लीजिए, मेरा भाई अभी भी है। आप बताते हैं कि होम क्वारंटाइन में अगर एक मैंने आपका पोस्ट देखा या फिर टिप्पणी कि पढ़ाई करता बच्चे पढ़ाई करते या नहीं, मेरा भाई चौबीस घंटा पढ़ाई करते हैं। आप आके देखिए। इसीलिए परिवार को भी सख्ती रहा। मैं, मेरा भाई आ गया, मुझे खुशी नहीं है। मेरा एक भाई एक भाभी दिल्ली में फंसी हुई है, फंसा हुआ है। मगर एक बात है, छात्र का गर्लफ्रेंड जरूर है भैया या नहीं, भूलना होगा आपको। <laughs> देखिए बात बहुत तरह की है। अगर बात आप आ, आपकी अदालत की तरफ पकड़िएगा तो बहुत सारी बात है। <laughs> मगर हबीब ए मिल्लत को एफआईआर की धमकी गजब है। हबीब ए मिल्लत को एफआईआर की धमकी गजब है। किसने हबीब ए मिल्लत को एफआईआर की धमकी दिया भैया? कह रहा हूँ आप सवाल नेतागण से करें ना कि मजदूर से। बिल्कुल मुझे मजदूर से सवाल करने को रमजान मोबाइल आपको मोबाइल भाई प्रिंस भाई आपका मोबाइल नंबर चाहिए, आपको व्हाट्सएप किए थे उस नंबर में फ़ोन नहीं लग रहा। मैं व्हाट्सएप वाला नंबर अक्सर बंद करके रखता हूँ, इसलिए कि वो जो नंबर है वो सिस्टर की है, इसलिए वो नंबर मैं बंद करके रखता हूँ कि वो नंबर चालू ना हो। वो सिम मेरे पास है और दूसरा नंबर ये है, मैं आपको दे देता हूँ जल्दी। इश्तियाक अंजुम नाना भी जुड़ गए, हसीबुर आलम भी जुड़ गए, जिस शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का। अभी इसलिए चौबीस दोस्त मेरे जुड़े हैं, इसलिए मेरा बस अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल खालिक, इसलिए मेरा हाथ जोड़ के आप दोस्तों से निवेदन है, भाई मैं आ रहा हूँ, आज मैं भी आ रहा हूँ ना। आइए भैया, यहाँ अगर आएंगे तो मुश्किल है, विरोध में आपको कहीं पटरी फिर से फिर पैदल जाना ना पड़े, इसलिए ना आइए, वहीं रहिए, बेहतर है। कहीं अगर आपके विरोध में भी दो चार शब्द कोई लिख दे तो मुझे फिर मुझे बर्दाश्त नहीं, कभी भी लाइव आ दूं तो इन लोगों को धो धा दूं तो फिर दिक्कत है। इसमें दोस्ती खराब करने की कोई बात नहीं, हक बात सोशल मीडिया में लिखिए, दुश्मनी नहीं।
प्यार सबसे है, जो विरोध कर रहे हैं उनसे भी मेरी प्यार है, मगर एक बात है, उनको समझाना ही मेरा ही कर्तव्य है, या फिर हम सम, हम कमेटियों का आ, काम है कि समझाए। हो सकता है कि वो अपने पक्ष में सही लिख रहा है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि दायरे से बाहर। तौसीफ आलम के बारे दो शब्द लिखिए। तौसीफ आलम के बारे क्या लिखूं भैया बताइए। तौसीफ आलम के लिए बारे में क्या लिखूं मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा, पता नहीं, क्योंकि जितना लंबा लंबा, हालांकि इनको ज़्यादा जानकारी नहीं है। मैं उनके बारे एक ही लिखूंगा कि जो मीडिया प्रभारी लिख रखे हैं तौसीफ आलम विधायक चचा जी, आप अपना मीडिया प्रभारी को ये कहे कि वो जुबान पे लगाम दे, टिप्पणी कमेंट पोस्ट सही ढंग का करे तो बेहतर है, वरना आप जाने आपका काम जाने, आपके विधानसभा के लोग बताएंगे क्या कौन क्या है, ये उन पर छोड़ दीजिए। मगर बात हो रही है प्रवासी मजदूरों की, नेताओं की नहीं। नेतागण चाहते तो कोई आजकल भूखे नहीं मरता। नेतागण रूम से पोस्ट करना बेहतर है, मगर जमीनी स्तर पर जाके देखिए, एक औरत कल रो रही थी कि मुझे यहाँ पर मत छोड़िए, मुझे अपना घर तक पहुंचा दीजिए।